नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Smr Study Point में। कैसे हो आप सब लोग? तो ये जो आज की वीडियो होने वाली है ये आपकी होने वाली है haryana police female constable का जो रिटन एग्जामिनेशन हुआ था आपका 18 और 19 तारीख को, उसकी कट ऑफ से रिगार्डिंग, क्योंकि कल ही आपका चेयरमैन ने बयान दे दिया है कि जल्द ही वो आपका जो फीमेल कांस्टेबल का एग्ज़ाम है उसका रिजल्ट है वो जारी कर देंगे। तो साथ में अभी क्वेश्चन जो कोई बहनों के दिमाग में रहा होगा कि कितनी कट ऑफ रहेगी, क्या वो फिजिकल की तैयारी है वो स्टार्ट कर दें, तो इन सभी क्वेश्चंस का आंसर आपको आज की वीडियो के अंदर मिल जाएगा। साथ में ही अगली जो वीडियो होगी वो होगी कि मैं आपको बताऊंगा और समझाने की कोशिश करूंगा कि फिजिकल का जो पूरा प्रोसेस होता है वो कैसे होता है। आपको कोई भी क्वेश्चन उसके रिगार्डिंग नहीं रहेगा, तो उसके लिए आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक भी कर दें। तो मैं चलिए आपको बताना शुरू करता हूं। तो आपको पता है कि इस बार जो आपका एग्ज़ाम हुआ था वो हुआ था 18 और 19 सितंबर को, शिफ्ट्स के अंदर आपका एग्ज़ाम हुआ था, अलग-अलग शिफ्ट के अंदर, ठीक है। तो इस बार जो HSSC ने नया क्राइटेरिया लाया है वो है आपका नॉर्मलाइजेशन का। नॉर्मलाइजेशन होता है आपका मेनली एच एस एस, जो आपकी एसएससी के एग्ज़ाम्स होते हैं उनके अंदर, और नॉर्मलाइजेशन उनके अंदर कैसे होता है, वहाँ पर होती है आपकी नेगेटिव मार्किंग। तो वहाँ पर क्या होता है कि आप जितना ज़्यादा स्कोर करते हैं आपको उतने ही ज़्यादा नॉर्मलाइजेशन के मार्क मिलते हैं, और जितना कम आपका स्कोर रहता है उतने ही आपको नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा कम मिलता है। पर यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन होगा शिफ्ट वाइज, यानी कि एक शिफ्ट में जितने भी बच्चे हैं उनको बराबर नॉर्मलाइजेशन के नंबर मिलेंगे। ये नहीं होगा कि किसी को नॉर्मलाइजेशन के 5 मिल गए, किसी को 7 मिल गए, ऐसे नहीं। सिर्फ शिफ्ट का लेवल इक्वल किया जाएगा, यानी कि जो भी शिफ्ट हार्ड रही है, जैसे कि मैंने बताऊं मैं आपको, तो 19 मॉर्निंग और 19 इवनिंग की जो शिफ्ट्स हैं वो थोड़ी सी हार्ड रही हैं आपकी 18 इवनिंग के बजाय। तो उन शिफ्ट में सभी बच्चों को एक समान यहाँ पर जो नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि आपकी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो यहाँ तक हम बात समझ चुके हैं कि किस तरह से नॉर्मलाइजेशन काम करने वाला है। साथ में एक बात और मैं आपको कट ऑफ के रिगार्डिंग बताने से पहले बता दूं कि जो आपको सोशल इकोनॉमी के नंबर मिलते हैं, जो सोशल इकोनॉमी के नंबर मिलते हैं और फादरलेस के जो नंबर मिलते हैं 5 और 5, वो आपको फिजिकल का रिजल्ट आने के बाद में मिलेंगे। यानी कि पहले डी आपका फिजिकल की लिस्ट आएगी रिटर्न के बेस पे, उसके बाद में आपकी फिजिकल हो जाएगा, उसके बाद में आपको जो सोशल इकोनॉमी के नंबर मिलने वाले हैं। तो आप ये मत समझिए कि अभी रिटर्न के जो रिजल्ट आएगा उसमें ही आपको नंबर जुड़ के मिल जाएंगे, वो बाद में जुड़ेंगे। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको कट ऑफ का एनालिसिस कितनी रहने वाली है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम जो आपकी जनरल कैटेगरी है उसकी। साथ में आप ये भी देखिएगा लास्ट में कि नॉर्मलाइजेशन के बाद में इस कट ऑफ में कितना चेंज आता है। तो जिन भी बहनों के जनरल कैटेगरी के अंदर 56 से 58 क्वेश्चंस ठीक हैं उनका आप ये मान के चलिए कि आपका फिजिकल के लिए कॉल आने वाला है, क्योंकि 1100 के आसपास वैकेंसी है टोटल। और नॉर्मली क्या होता है कि लगभग आठ गुना बच्चे फिजिकल के रिगार्डिंग बुलाए जाते हैं। तो अगर मैं ये ही सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर लूँ तो आप ये मान के चलिए कि 9000 या साढ़े नौ हज़ार के आसपास जो टोटल कैंडिडेट्स को फिजिकल के लिए बुलाया जाने वाला है। तो ये नहीं होगा कि कट ऑफ एकदम से हाई चली जाएगी। तो जनरल में अगर आपके 56 से 58 मार्क्स के क्वेश्चन भी अगर आपके ठीक है, ये मार्क्स की बात नहीं हो रही है, ये क्वेश्चंस की बात हो रही है। तो अगर आपके इतने क्वेश्चंस ठीक हैं तो फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। इससे कम है तो एक बार के लिए आप वीडियो में थोड़ा सा वेट कीजिए, मैं आपको बताऊंगा। अगर मैं बात करता हूं आपकी बीसीबी कैटेगरी की और बीसीए कैटेगरी की, तो बीसीबी कैटेगरी में अगर आपके फिफ्टी थ्री से fifty six questions, fifty three से फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन अगर सही हैं तो बिल्कुल आपकी फिजिकल की कॉल आ जाएगी। बीसीए कैटेगरी की बात करूं मैं आपकी, तो अगर आपके 51 से 53 क्वेश्चंस, यानी कि इतने क्वेश्चंस अगर आपके ठीक है तो डेफिनेटली आपकी कॉल आने वाली है फिजिकल के लिए। एससी कैटेगरी की बात करूं तो एससी कैटेगरी के अंदर आप ये मान के चलिए अगर आपके 48 प्लस क्वेश्चंस ठीक हैं तो फिजिकल के लिए कॉल आएगी। और साथ में ईडब्ल्यूएस के अंदर आप लगभग ओबीसी के जो बीसीबी कैटेगरी है उसके आसपास रहेंगे, तो यानी 52 से 54 क्वेश्चंस के अंदर आपकी कॉल आने वाली है ईडब्ल्यूएस के अंदर। ये तो बात हो गई मोटा मोटी हिसाब। अब बात करते हैं शिफ्ट वाइज। अगर आपका 19 की मॉर्निंग और आपका इवनिंग के अंदर पेपर है तो आप ये मान के चलिए कि पेपर का जो लेवल था वो थोड़ा सा डिफिकल्ट था, आपको नॉर्मलाइजेशन का फ़ायदा मिल सकता है इन दो शिफ्ट्स के अंदर। 19 इवनिंग की शिफ्ट जो थी वो मेरे हिसाब से हार्डेस्ट थी, 19 इवनिंग की मॉडरेट थी और उन्नीस अठारह जो इवनिंग की शिफ्ट थी वो आपकी आ, सबसे ईजी शिफ्ट रही है। तो हो सकता है कि 19 मॉर्निंग में जिनका एग्ज़ाम है उनको दो से तीन नंबर और इवनिंग वालों को तीन से चार या पाँच नंबर तक का जो फ़ायदा है वो नॉर्मलाइजेशन के बाद में मिल जाएगा। तो आप जिन भी कैटेगरीज में हैं, जनरल में अगर आपके 54 प्लस क्वेश्चन ठीक हैं तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। एस सी बी सी में अगर मैं एस सी में आपके 48 प्लस क्वेश्चंस ठीक हैं तो फिजिकल की तैयारी शुरू कर दें। और बी सी की किसी भी category B C A B C B में अगर आपके 50 प्लस क्वेश्चंस ठीक हैं तो आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। फिजिकल के बाद में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलने वाला है, तो जल्दी से जल्दी आप प्रिपरेशन पे लग जाइए। जल्द ही मैं प्रोसेस के ऊपर वीडियो बनाऊंगा कि फिजिकल कैसे लेती है HSSC, उसके ऊपर, उसके रिगार्डिंग आप स्टे ट्यून कीजिएगा। मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियोज़ में, तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।